आम, अमरूद, अंगूर, चीकू, anar और ऐसे कई फल आपने फलों के बगीचे में तो लगे देखे होंगे, लेकिन कैसा रहे अगर हम फलों का बगीचा अपने घर पर ही बना सकें। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी छत या balcony में गमलों में भी फलों के पौधे उगा सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको ग्राफ्टिंग या एयर लेयरिंग से तैयार 12 फलों के पौधों के बारे में बताऊंगा, जिन्हें आप गमले में भी बड़ी आसानी से उगा सकेंगे और ये एक्चुअली सालों साल आपको ढेर सारे फल भी देंगे, एकदम फलों के बगीचों में लगे पेड़ों की तरह। किस फल के पौधे को कितने बड़े गमले की जरूरत होती है, कैसे फ्रूटिंग प्लांट्स के लिए मिट्टी तैयार की जाती है, किस तरह से इन पौधों की देखभाल की जाती है, कैसे इन्हें खाद और दूसरे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स दिए जाते हैं जिससे छोटे पेड़ में भी जबरदस्त फ्रूटिंग आपको मिल सके। पौधा लगाने से लेकर फल आने और फ्रूट हार्वेस्टिंग तक पूरे ग्रोथ अपडेट्स के साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गमले में उगाए जा सकने वाले फलों के प्लांट्स में नंबर वन पर है apple ber या इंडियन जुजुबी। यह है मेरा तीन साल का apple ber का पौधा और आप देख सकते हैं इस पर तीन चार किलो के आसपास बेर लगे हुए हैं। मैंने इसे 24 इंच की इस फ्रूट क्रेट में लगाया हुआ है। सभी फलों में apple ber एक ऐसा पौधा है जो कम मेंटेनेंस के साथ गमले में भी बड़ी आसानी से बढ़ता है और बहुत जबरदस्त फ्रूटिंग भी करता है। apple ber का ग्राफ्टेड पौधा आपको नर्सरी में सौ डेढ़ सौ रुपए में आसानी से मिल सकता है। बराबर क्वांटिटी में मिट्टी, वर्मी कंपोस्ट और रेत को लेकर इसमें दो तीन मुट्ठी नीम खली पाउडर भी मिलाइए। फलों के पौधों को बड़े गमलों या containers में उगाना चाहिए क्योंकि इसकी जड़ें काफी ज्यादा फैलती हैं और जड़ों को बढ़ने के लिए ज्यादा मिट्टी और ज्यादा स्पेस की जरूरत होती है, तभी ये गमले में अच्छी फ्रूटिंग दे पाते हैं। इसके लिए आप सीमेंट के इस तरह के 20 इंच के बड़े गमले ले सकते हैं। आप 24 इंच के इस तरह के प्लास्टिक के बड़े पॉट ले सकते हैं या आप इस तरह की पुरानी फ्रूट क्रेट के अंदर प्लास्टिक की शीट लगाकर घर पर बड़े containers भी बना सकते हैं। container के सबसे नीचे थोड़े क्रश्ड स्टोन या मोटी रेत डालकर सॉइल मिक्स भर दीजिए और पौधे को ट्रांसप्लांट कर दीजिए। दो महीने बाद काफी नई ब्रांचेस निकल आई हैं और पौधा 18 इंच का हो चुका है। चार महीने बाद इसमें फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। सात महीने बाद कच्चे apple ber का साइज बड़ा हो गया है। आठ महीने बाद पौधा फ्रूट से पूरी तरह भर गया है। जब fruits का कलर डार्क ग्रीन से गोल्डन लाइट ग्रीन हो जाता है तो ये पक जाते हैं और तोड़े जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। दोस्तों 16 महीने बाद पौधा काफी घना होकर 6 फीट के आसपास का हो गया है और पौधे पर जबरदस्त फ्लावरिंग हो रही है। 18 महीने बाद ज्यादातर फूल फलों में कन्वर्ट होकर बड़े होने लगे हैं। 20 महीने बाद लगभग सभी apple ber पकने लगे हैं और हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हैं।
बहुत से लोगों के लिए dragon fruit एकदम नया फल है, पर आपको जानकर हैरानी होगी कि इस स्वादिष्ट और न्यूट्रिशन रिच एग्जॉटिक फ्रूट को घर पर उगाना बाकी फलों के कंपैरिजन में सबसे ज्यादा आसान है और सही तरीके से उगाएँ तो इसमें फ्रूटिंग होने की श्योरिटी भी होती है। dragon fruit को आप कटिंग या बीज से भी उगा सकते हैं और नर्सरी से इसका छोटा पौधा भी लाकर उगा सकते हैं। अगर आपके आसपास की नर्सरी में dragon fruit का प्लांट नहीं मिले तो आप अमेज़न या फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन भी ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। बीज से उगाने के लिए dragon fruit को काटकर इसके बीजों को अलग कर लेते हैं। कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट को बराबर मिलाकर इसमें बीजों को बिखेर दीजिए और हल्की मिट्टी की परत से कवर कर दीजिए और इसमें पानी दीजिए। पंद्रह दिनों बाद dragon fruit के छोटे-छोटे पौधे निकल आते हैं। बीस पच्चीस दिन का हो जाने के बाद पौधों को निकालकर सेपरेट पॉट में लगा देते हैं। ट्रांसप्लांट के एक महीने में पौधा थोड़ा बड़ा हो गया है। आठ महीने बाद पौधा बड़ा, लंबा और मोटा हो गया है। हालाँकि बीज से उगाए पौधे में फल आने में दो तीन साल या उससे भी ज्यादा समय लग सकता है, लेकिन अगर आप फल देने वाले dragon fruit की कटिंग से पौधा उगाएँ तो ये एक डेढ़ साल के अंदर ही फ्रूटिंग शुरू कर देगा। ये कटिंग से उगाया dragon fruit का मैच्योर्ड प्लांट है और इस पर फल भी आते हैं। इसकी ब्रांच को इस तरह से इसके जॉइंट से कट करना है। नीचे की तरफ से इसे थोड़ा छील कर एक दो दिन के लिए सूखने के लिए छोड़ देते हैं। दो दिन बाद इसे वेल ड्रेन्ड मिट्टी में लगा दीजिए। बीस पच्चीस दिनों में इसमें नई ग्रोथ निकल आएगी। जब पौधा बड़ा हो जाए तो आप इसे बड़े container में ट्रांसप्लांट करके एक मजबूत सपोर्ट स्ट्रक्चर पर चढ़ाइए। एक साल के अंदर अंदर कटिंग से उगाए हुए dragon fruit प्लांट में कली आना शुरू हो जाती है। एक हफ्ते के अंदर फूल खिल जाता है। इसका फूल बहुत बड़ा और सुंदर होता है और ये रात को खिलता है। फ्रूट सेट होने की श्योरिटी के लिए हैंड पॉलिनेशन करना चाहिए। एक सॉफ्ट ब्रश से इस तरह से इसके अंदर के पॉलन्स लेकर बीज के स्टिग्मा के अंदर इस तरह से ट्रांसफर कर दीजिए। कुछ दिनों में आप देखेंगे कि नीचे की तरफ फ्रूट सेट होने लगेगा। एक महीने में फल बड़ा होकर लाल हो जाएगा और हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाएगा। ध्यान रहे, dragon fruit कैक्टस प्रजाति का पौधा है और ज्यादा पानी देने से यह खराब हो सकता है, इसलिए पानी तभी दीजिए जब छूने पर इसके ऊपर की मिट्टी सूखी महसूस हो। महीने में एक बार दो मुट्ठी अच्छी तरह से सड़ी गोबर की खाद डालकर मिट्टी को ढीला कर लीजिए। अमरूद को भी आप गमले में बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं। हालाँकि इसे बीज से भी उगाया जा सकता है, पर नर्सरी में मिलने वाले अमरूद के पौधे बड़े फलदार पेड़ों पर गुट्टी या एयर लेयरिंग करके तैयार किए हुए होते हैं, जो एक डेढ़ साल में ही गमले में ढेर सारे फल देने लगते हैं। ये थाईलैंड guava वैरायटी का पौधा है। ये वैरायटी छोटे पेड़ में बड़े-बड़े फल देने के लिए फेमस है। ये पौधा मुझे दो सौ रुपए में मिला है।
पहले इसे छोटे गमले में लगाइए, जब इसमें अच्छी ग्रोथ हो जाए तो ऐसे बड़े गमले में इसे ट्रांसप्लांट कर दीजिए। डेढ़ साल बाद हमारा पौधा बड़ा और घना हो गया है और इसमें दोबारा फूल आने लगे हैं। फ्लावरिंग के एक महीने बाद सभी फूल फल में बदल गए हैं। 20 महीने बाद कच्चे अमरूद बड़े होने लगे हैं। अमरूद का पेड़ अब दो साल का हो चुका है और ढेर सारे पके हुए अमरूदों से भर गया है। कुछ अमरूद थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं, इसका मतलब ये तोड़े जाने के लिए तैयार हो गए हैं। अंगूर के पौधे को भी आप अपनी छत या balcony में 24 इंच या इससे बड़े container में लगाइए तो ये आपको एक दो साल में अंगूर देने लगेगा। जून से सितंबर के बीच का समय बेल का ग्रोइंग सीजन होता है, इसलिए अंगूर उगाने का ये बेस्ट टाइम होता है। नर्सरी से अच्छी वैरायटी के अंगूर की कलम से तैयार बेल लाकर इसे बड़े container में लगाइए। जब बेल लंबी हो जाए तो एक या दो ब्रांचेस को ही फैलने दीजिए और नीचे से पांच फुट ऊपर तक उगने वाली सभी ब्रांचेस को काटते रहिए। डेढ़ साल बाद अंगूर में फल आना शुरू हो जाते हैं और अंगूर पककर तैयार होने में लगभग सौ दिन के आसपास लगते हैं। terrace garden या balcony में आप anar का पौधा लगा सकते हैं। anar के ग्राफ्टेड पौधे नर्सरी में साइज और वैरायटी के हिसाब से सौ रुपए से लेकर पांच सौ रुपए के अंदर आपको आसानी से मिल जाएंगे। गमले में लगाने के हिसाब से anar की बेस्ट वैरायटी होती है भगवा। ग्राफ्टेड पौधे पर पहले ही साल में फूल आना शुरू हो जाते हैं और फूल आने के छह सात महीने में anar पककर तैयार हो जाते हैं। ये भगवा वैरायटी का anar का ग्राफ्टेड पौधा है। आप देख सकते हैं छोटे पौधे में भी फूल आ रहे हैं, लेकिन पहले साल में आने वाले सभी फूलों को अगर आप तोड़ देते हैं तो पौधा जल्दी बड़ा होगा और घना भी होगा और अगले सीजन में ज्यादा फल देगा। 12 इंच या उससे बड़े container में सॉइल मिक्स भर लीजिए। अब इसमें पौधे को लगा दीजिए और अच्छी तरह से पानी दीजिए। एक साल बाद ये anar का पेड़ लगभग ढाई फीट ऊंचा हो गया है। फिलहाल फ्लावरिंग सीजन चल रहा है और मैंने इस बार भी सभी फूलों को हटा दिया है। anar के पेड़ में साल में दो या तीन बार फ्लावरिंग होती है। डेढ़ साल बाद इसमें दोबारा फ्लावरिंग शुरू हुई है। इस बार मैं इन फूलों को तोड़ूंगा नहीं। फ्लावरिंग खत्म होने के एक महीने बाद ज्यादातर फूल झड़ गए हैं, लेकिन इसमें से कुछ फूल छोटे फलों में बदल गए हैं। हमारा ये ग्राफ्टेड anar का पेड़ लगभग ढाई साल का हो गया है और जैसा कि आप देख सकते हैं ये फल पूरी तरह से मैच्योर हो चुके हैं और तोड़े जाने के लिए तैयार हो गए हैं। इसका वेट ऑलमोस्ट 300-400 ग्राम है। 100% ऑर्गेनिक ये anar बेहद मीठा और रसीला है।
सीताफल या शरीफा एक ऐसा fruit plant है जो गमले में भी फलता है। सीताफल का ये पेड़ मेरी छत पर गमले में लगा हुआ है और इस समय इस पर फल भी लग रहे हैं। इसे आप बीज से या नर्सरी प्लांट से भी उगा सकते हैं। दो ढाई साल में इसमें फल आना शुरू हो जाते हैं। सीताफल के इस पौधे को मैंने इस सीमेंट के गमले में लगा दिया है। अच्छी ग्रोथ के लिए इसे फुल सनलाइट पर रखना जरूरी है। सीताफल का हमारा पौधा एक साल का हो गया है, इसका स्टेम भी मोटा हो गया है और पौधा बुशी भी हो गया है। डेढ़ साल बाद इसमें फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है और कुछ फूल छोटे फल में भी कन्वर्ट हो गए हैं। बीस महीने में सीताफल का साइज थोड़ा बड़ा हो गया है। सीताफल का यह पौधा लगभग दो साल का हो गया है। जब फल का रंग हल्का होने लगे और इसके आइज के बीच की दरारों में भी हल्की सफेदी सी दिखने लगे तो समझ लीजिए ये फ्रूट हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है। कुछ दिनों तक इसे न्यूज़पेपर में लपेटकर बॉक्स में रख दीजिए और थोड़े दिनों बाद ये इस तरह से पककर सॉफ्ट हो जाएगा। गमले में सबसे आसानी से उगने वाले पौधों में अगले नंबर पर है चीकू। सही देखभाल से इसमें ढेर सारे फल भी आते हैं। लगाने के एक साल बाद ही इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है और फूल आने के बाद छह महीने में चीकू तोड़े जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये क्रिकेट बॉल वैरायटी का ग्राफ्टेड चीकू प्लांट है। इसे मैंने अपनी लोकल नर्सरी से डेढ़ सौ रुपए में खरीदा है। अब मैं इसे 18 इंच डायमीटर वाले बड़े मिट्टी के गमले में ट्रांसफर कर दूंगा। एक साल बाद इसमें काफी नई ब्रांचेस आ चुकी हैं, जिससे ये पौधा बुशी हो गया है। पौधे में फ्लावरिंग शुरू हो गई है, लेकिन इस स्टेज पर हमें पौधे के fruits नहीं लेना है, इसलिए मैं इन सभी फूलों को तोड़ देता हूं। चीकू का प्लांट ढाई साल का हो चुका है, इसका तना भी मोटा हो गया है और उसमें दोबारा फ्लावरिंग शुरू हो गई है। एक महीने बाद फ्लावर्स फ्रूट में कन्वर्ट हो गए हैं। दोस्तों, ग्राफ्टेड चीकू के प्लांट को इस पॉट में लगाए हुए लगभग तीन साल हो गए हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं इस पर ढेर सारे चीकू मैच्योर हो गए हैं। जब चीकू लगभग इस साइज के बराबर मोटे हो जाएं तो इन्हें आप हार्वेस्ट कर सकते हैं। ज्यादातर चीकू डाल पर नहीं पकते, इसलिए इन्हें पकाने के लिए इन्हें अखबार में अच्छी तरह से लपेटकर किसी बॉक्स में बंद करके कुछ दिनों के लिए रख दीजिए। ये एकदम मुलायम और रसीले पककर निकलेंगे। छह दिनों बाद ये सॉफ्ट हो गए हैं और पूरी तरह से पक चुके हैं। ये फ्रेश ऑर्गेनिक चीकू काफी टेस्टी और जूसी हैं। दोस्तों, आप गमले में आम का पेड़ भी लगा सकते हैं, जो गमले में भी डेफिनेटली फ्रूटिंग करेगा। हालांकि आम की सभी वैरायटीज गमले में फल नहीं देती, लेकिन दशहरी, आम्रपाली और बारहमासी थाई मैंगो वैरायटी गमले में उगाने के लिए बेस्ट होती है। दशहरी वैरायटी का ये मैंगो प्लांट तीन साल का है और फिलहाल फलों से भरा हुआ है। इस तरह का मैंगो ट्री उगाने के लिए आप नर्सरी से ग्राफ्टेड प्लांट लाइए। ये दशहरी वैरायटी का ग्राफ्टेड प्लांट है जिसे मैंने तीन सौ रुपए में खरीदा है। अब मैं इस बड़े container में इसे ट्रांसप्लांट कर रहा हूं। डेढ़ साल बाद आम के पेड़ पर फ्लावरिंग शुरू हो गई है। पांच महीने बाद आम पक चुके हैं और हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हैं।
वैसे तो पपीता का पेड़ जमीन पर लगाया जाता है, लेकिन बड़े container में सही तरीके से उगाएं तो container में भी ये पपीता बढ़िया फल देगा। पपीते के पेड़ को आप बीज से उगा सकते हैं, लेकिन अगर आप container में उगा रहे हैं तो हाइब्रिड थाईलैंड वैरायटी का पपीते का पौधा नर्सरी से जाकर लाइए। ये लगभग हर नर्सरी में आसानी से मिल जाता है। पपीते के पौधे को 24 इंच या उससे भी बड़े container में लगाना जरूरी है। छोटे पॉट में लगाने पर इसमें फल नहीं आएंगे। बीज लगाने से लेकर फल पकने में इसमें 8 से लेकर 12 महीने का समय लगता है। मैंने इस बड़े container में मिट्टी भर ली है। अब इसमें पौधे को ट्रांसप्लांट करके अच्छी तरह से पानी दीजिए और फुल सनलाइट में रखिए। 3 महीने बाद पौधे में तेजी से ग्रोथ हुई है और पौधा 2.5-3 फीट के आसपास का हो गया है। इसमें छोटे-छोटे फूल भी दिखाई दे रहे हैं, पर ये फूल अपने आप गिर जाएंगे। यह है रिजल्ट 6 महीने बाद का। देखिए पपीते के पेड़ में क्या जबरदस्त ग्रोथ हुई है। इसका तना भी काफी मोटा हो गया है और बड़ी-बड़ी पत्तियां निकलने लगी हैं। इसमें फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। फल सेट होने की श्योरिटी के लिए आप मेल और फीमेल फ्लावर के बीच हैंड पॉलिनेशन भी कर सकते हैं। 7 महीने बाद पपीते बड़े होने लगे हैं और पेड़ 7 फीट लंबा हो गया है। 9 महीने बाद पेड़ 8 फीट ऊंचा हो गया है। आप देख सकते हैं इसके फल पक चुके हैं और अब ये तोड़े जाने के लिए तैयार हैं। स्ट्रॉबेरी का पौधा गमले में उगाए जाने वाले फ्रूटिंग प्लांट्स में सबसे इजी टू ग्रो होता है। स्ट्रॉबेरी सर्दियों में फ्रूटिंग करता है। एक पौधा लगभग 4-5 साल फल देता है। आप इसे बहुत ही आसानी से गमले में लगा सकते हैं। इसके पौधे नर्सरीज में सितंबर से लेकर नवंबर के बीच में अवेलेबल हो जाते हैं। इसमें दिसंबर से लेकर मार्च तक फ्रूटिंग होती है। आप फ्रेश स्ट्रॉबेरी के बीज निकालकर उन बीजों से भी पौधे बना सकते हैं। नर्सरी से सीडलिंग्स लाकर वेल ड्रेन्ड और न्यूट्रिशन से भरपूर मिट्टी में ट्रांसप्लांट कर दीजिए। 20 दिनों में इसमें फ्लावरिंग शुरू हो गई है। एक महीने बाद फ्लावर्स फ्रूट में कन्वर्ट हो गए हैं और इसमें कुछ स्ट्रॉबेरीज भी पककर लाल हो गई हैं। 2 महीने बाद पौधे पकी हुई लाल लाल स्ट्रॉबेरीज से भर गए हैं। गमले में आसानी से उगने वाले फलों के पौधों में अगले नंबर पर है स्टार फ्रूट। इसे कमरख भी कहते हैं। इसका खट्टा मीठा स्वाद बहुत ही बढ़िया होता है और इसका फ्रूट न्यूट्रिशन से भरपूर भी होता है। ये मेरा 3 साल पुराना स्टार फ्रूट का प्लांट है। इसे मैंने 16 इंच के गमले में उगाया हुआ है और इस समय इस पर ढेर सारे पके हुए और मीठे स्टार फ्रूट्स लगे हुए हैं। स्टार फ्रूट का ग्राफ्टेड पौधा आपके आसपास की नर्सरी में साइज के हिसाब से 200 रुपए से लेकर 2000 तक की रेंज में मिल जाएगा। गमले में मिट्टी भरकर पौधे को गमले में लगा दीजिए और अच्छे से पानी दीजिए। स्टार फ्रूट का हमारा प्लांट 1 साल का हो गया है और काफी लंबा हो गया है। 18 महीने बाद इस पर फ्लावरिंग शुरू हो गई है। 20 महीने बाद फूलों की जगह पर छोटे-छोटे फल बनने लगे हैं। लगभग सभी फ्लावर्स फ्रूट में कन्वर्ट हो गए हैं।
तेईस महीने बाद सभी फ्रूट बड़े हो गए हैं। प्लांट पूरे दो साल का हो चुका है और फल हल्के गोल्डन कलर के होने लगे हैं। इसका मतलब स्टार फ्रूट अब हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है। इसका खट्टा मीठा स्वाद लाजवाब होता है। गमले में ढेर सारे फल देने वाला अगला फ्रूटिंग प्लांट है मेलबरी यानी शहतूत। यह है दो साल का सफ़ेद शहतूत वैरायटी का ग्राफ्टेड पेड़, जिसे मैंने चौदह इंच के मिट्टी के गमले में लगाया हुआ है और अभी इस पर ढेर सारे मीठे मीठे फल भी लगे हुए हैं। इसमें साल में दो बार नवंबर और अप्रैल में फ्रूटिंग होती है। गमले में आप डार्क रेड फल देने वाली शहतूत की देसी वैरायटी भी लगा सकते हैं, जिसमें खट्टे मीठे फल आते हैं, या सफ़ेद शहतूत वाली ये हाइब्रिड वैरायटी भी उगा सकते हैं, जिसके फल एकदम मीठे और लंबे होते हैं और पकने पर सफ़ेद हो जाते हैं। इन व्हाइट मलबरी वैरायटी के ग्राफ्टेड पौधों को मैंने एक साल पहले नर्सरी से सौ रुपए में खरीदा था और इसे चौदह इंच के मिट्टी के गमले में लगाया था। 21 महीने बाद पौधा काफ़ी बड़ा और घना हो गया है। इसकी ब्रांचेज में इस तरह की ढेर सारी बड्स निकलना शुरू हो गई हैं। यहीं से नए शूट्स निकलेंगे जिनमें फ्रूटिंग होगी। प्लांट अब 22 महीने का हो गया है और इसमें छोटे छोटे हरे फल आना शुरू हो गए हैं। 23 महीने में शहतूत के फल लंबे और मोटे हो गए हैं। मेलबरी के पौधे को गमले में लगाए हुए लगभग दो साल हो गए हैं और इस समय पूरा पेड़ रसीली और लंबी लंबी व्हाइट मेलबरी से भरा हुआ है। जब फलों का रंग हरे से बदलकर हल्का सफ़ेद सा होने लगे तो समझ लीजिए ये तोड़े जाने के लिए तैयार हो गए हैं। इसका टेस्ट एकदम शहद की तरह मीठा है। इसी तरह से आप गमले में लीची का ग्राफ्टेड प्लांट भी लगा सकते हैं, जो गर्मियों में फ्रूटिंग करेगा। आप इसे भी सीड से उगा सकते हैं, पर बीज वाले पौधे सात आठ साल बाद फल देंगे, इसलिए ग्राफ्टेड पौधे से ही इसे उगाना चाहिए, जो एक डेढ़ साल के अंदर ही फ्रूटिंग शुरू कर देगा। लीची आप भारत में किसी भी जगह पर उगा सकते हैं। आप चाइना ऑरेंज का पेड़ भी गमले में बहुत आसानी से उगा सकते हैं। नर्सरी से इसका छोटा पौधा लाकर आप उगाइए और ये कुछ ही महीनों में फलों से भर जाएगा। ये साल में दो बार फ्रूटिंग करता है और लगभग तीन चार महीने तक इस पर पके हुए ऑरेंजेस लगे रहते हैं। फलों से लगे हुए इन चाइना ऑरेंजेस को देखने वाला देखते ही रह जाता है। इसका स्वाद खट्टा मीठा होता है। फलों के पौधे जब गमले में उगाते हैं तो इन्हें लगातार बढ़ने और अच्छी तरह से फ्रूटिंग करने के लिए रेगुलर फर्टिलाइजर देने की बहुत जरूरत होती है। सभी फ्रूटिंग प्लांट्स को आपको महीने में एक बार गमले के साइज के हिसाब से दो मुट्ठी पर स्क्वायर फीट अच्छी तरह से सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डालकर मिट्टी को हल्का खोदकर ढीला कर लेना चाहिए।
गमले में लगे फ्रूट प्लांट्स को न्यूट्रिशंस के साथ साथ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की भी बहुत जरूरत होती है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी पूरी करने के लिए महीने में एक बार दो चम्मच बायोजाइम ग्रेन्यूल्स या सीवीड एक्सट्रैक्ट ग्रेन्यूल्स गमले में डालिए। आप महीने में एक बार पांच एम एल सीवीड एक्सट्रैक्ट लिक्विड एक लीटर पानी में मिलाकर भी पौधे पर स्प्रे कर सकते हैं और इस लिक्विड को मिट्टी में भी डाल सकते हैं। ये सभी चीजें आपको आसपास की किसी भी लोकल एग्रीकल्चर शॉप पर आसानी से मिल जाएंगी। फलों के पौधों पर एफिड्स, मिलीबग्स या स्पाइडर माइट्स लगना बहुत कॉमन है। इनसे छुटकारा पाने के लिए हर पंद्रह दिन में एक बार एक लीटर पानी में पांच एम एल नीम ऑयल मिलाकर पूरे पौधे पर अच्छी तरह से स्प्रे करके इन्हें नहला दें। जहरीले केमिकल पेस्टिसाइड्स और सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स फलों के पौधों में कभी नहीं डालना चाहिए, क्योंकि घर पर फल सब्जी उगाने का पर्पस ही होता है pesticides free organic fruits vegetables उगाना। तो उम्मीद है दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आपको भी अपने गार्डन या छत पर फलों के पौधे लगाने का मोटिवेशन मिला होगा।